मैं अपने हर युवा साथी को धेरों शुबकामनाई देता हूँ आज जिन स्टूडन्स को सन्मान मिला है उन्हें भी बहुत बहुत बधाई आप आज जहां पहुँचे हैं आपने जो युग्यता हासिल की है उसके पीछे आपके माता पिता आपके परिवार के लोग आपके टीचर्स आपके प्रफुजर्स ऐसे अंगिनत लोग होगे उन सब की बहुत महनत रही हैं कुछ न कुछ योगदान रहा है मैं आज आपके जीवन को घड़ने में जिन जिन का योगदान रहा है मैं उन सभी का भी विशेश करके आपके माता पिता का रदय से अभिन्हंदन करता है साथियों आपने जब आएटी कानपूर में प्रवेश लिया था और अब जब आप यहां से निकल रहे हैं तब और अब में आप अपने में बहुत बड़ा परिवर्तन मैसुस कर रहे होंगे यहां आने से पहले एक फियर आफ अन्नोन होगा एक ट्वेरी आफ अन्नोन होगी पहले आपकी नॉलेज़ आपकी क्वेरी का दाइरा आपका स्कूल, कॉलेज, आपके मित्र, आपका परिवार आपके अपनों के बीच सिम्टा हुआ था आएटी कानपूर ने आपको उससे बहार निकाल कर एक बहुत बड़ा कैनवास दिया है अब फियर आफ अन्नोन नहीं है, अब आप पूरी दुनिया को एक्स्प्लोर करने का होसला लेकर के आगे बढ़ रहे हैं अब क्वेरी आफ अन्नोन नहीं है, अब पूरी दुनिया पर छाय जाने का सपना है और जितनी लर्निंग आपकी क्लास्रूम में हुई और जितना आपको अपने क्लास में सिखने को मिला उतना ही आपने अपने क्लास्रूम के बाहर अपने साथ्यों के बीच एक्स्प्रियंस किया है क्लास्रूम में आपके भीचारों का, आपके आइडियाद का विस्थार हुआ क्लास्रूम के बाहर आपके व्यक्तित्व का विस्थार हुआ, आपकी परस्णालिटी विक्सित हुई है आपने आईटी कानपुर में जो अरजित किया जो विचार सम्रद्ध हुए है वो एक ऐसी मजबूत फाउंडेशन है फोर्स हैं जिसकी सक्ति से आप जहां भी जाएंगे वहां कुछ नया करेंगे अनोखा करेंगे कुछ वैल्यू एडिशन करेंगे आपकी आज की ट्रेनिंग आपकी स्कील आपकी नॉलेज आपका ज्यान निश्चित तोर पर आपको प्रैक्टिकल वर्ल में मजबूती से जगह बनाने में बहुत मदद करेगा लेकिन यहां आपका जो व्यक्तित वर्ल विक्सित हुआ है वो आपको ऐसी ताकत देगा जिससे आप सोसाइटी एज अ होल उसका भला करेंगे अपने समाज अपने देश को एक नया सामर्थ देंगे साथियों आपने हाँ आईएटी की भव्य लिगसी के हिस्टोरिकल पिरियर्ड को जिया है आपने विविद्वताओं से भरे भारत के वहभव के साथ बर्तमान को जिया है भव्य लिगसी और वाइब्रन प्रेजन्ट इन दो पिलर्स पर इन दो पट्रियों पर आज आप अपने उजवल भविश की यात्रा शुरू कर रहे हैं ये यात्रा शुब हो बेश के लिए सफलताओं से भरी हो आज जब आपके बीच हूँ तो मैं यही कहूंगा मेरी आप सबसे यही कामना रहेगी साथियों इस साल भारत के भारत ने अपने आज़ादी के पच्चतरवे वर्ष में प्रवेश किया है हम सभी अम्रित महोत्सों मना रहे हैं आपने जहेज सहर में अपने डिग्री पाई है उस कान को कानपूर का अपना शांदार इतिहास रहा है कानपूर भार के उन कुछ जुनिंदा सहर में से हैं जो इतना डाइवर्स है सब्ती चौरा घाड से लेकर मदारी पासी तक नाना सहाब से लेकर बटुकेश्वर दब्त तक जब हैं इस शहर की सैर करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हम स्वतंतर संग्रहाम के बडिदानों के गवरों की उस गवरों साली अतीत की सैर कर रहे हैं इन स्मृतियों के बीश आप सभी पर देश को अगले पचीस वर्सों तक दिशा देने देश को गती देने का दाईत्व है अब कल्पना करिए जब नाइंटी थर्टी में उन्नी सो तीस में दांडी यात्रा शुरू हुई थी तब उस यात्रा ने उस टाइम प्रियड को पूरे देश को कितना अंदोलित कर दिया था उस समय देश जितना चार्ट था उसने आज़ादी के लिए भारत के जन जन में एक अभुद्पर विश्वास पादा कर दिया था हर भारत वासी के मन में विजय का विश्वास भर दिया था उन्नी सो तीस के उस दौर में जो बीस पचीस साल के नवजवान थे उन्नी सो सहतालीस तक उनकी यात्रा और नाइंटीन फोर्टी सेवन में आज़ादी की सिती उनके जीवन का गोल्डन फेस थी आज आप भी एक तरह से उस जैसी ही गोल्डन एरिया में कदम रख रहे हैं यह गोल्डन एरा है आपके लिए जैसे रास के जीवन का अमरत काल है वैसे ही यह आपके जीवन का भी अमरत काल है अमरित महोत्सव की इस घड़ी में जब आप आई आई टी की लिगसी लेकर निकल रहे हैं तो उन सपनों को भी लेकर निकलें कि 2047 का भारत कैसा होगा आने वाले 25 सानों में भारत की विकास यात्रा की बागडोर आपको ही सभालनी है जब आप अपने जीवन के 50 साल पूरे कर रहे होंगे उस समय का भारत कैसा होगा उसके लिए आपको अभी से ही काम करना होगा और मुझे पता है कानपूर आईटी ने यहां के महोल ने आपको वो ताकत दी है कि आप अब आपको अपने सपने पूरे करने से कोई रोक नहीं सकता यह दोर यह 21 सदी पूरी तरह टेकनोलोजी ड्रीवन है इस दसक में भी टेकनोलोजी अलग अलग छेत्रों में अपना दबदबा और बढ़ाने वाली है बिना टेकनोलोजी के जीवन अब एक तरह से अधुराई होगा यह जीवन अब टेकनोलोजी की सपरधा का यूग है और मुझे विश्वास है कि इसमें आप जरूर आगे निकलेंगे आपने अपनी जमानी के इतने महत्वपन वर्ष टेकनोलोजी का एकपरध बनने में लगाए है आपके लिए इससे बड़ा अवसर और क्या होगा आपके पास तो भारत के साथ ही पूरे विश्व में टेकनोलोजी के खेत्र में योगदान करने का बहुत बड़ा आउसर है साथियों हमारी IITs तो हमेशा तैलेंट और टेकनोलोजी की इंक्युबेशन सेंटर रही है और IIT कानपूर की तो अपनी एक अलग ही रेपिटेशन रही है आपने अपनी खुद की कंपनी एक्वाफ्रेंट इड्फरसेक्चर के जरिये बनारस के खिरकिया घाट पर दुनिया का जो पहला फ्लोटिंग सी एंजी फिलिंग स्टेशन विक्सित किया है वो बहतरीन है इसी तरह आपने अग्रिकल्टर के ख्षेत्र में स्टेट अब आर्ट टेक्नोलोजी विक्सित किया है दुनिया की पहली पॉर्टेबल सॉइल टेस्टिंग किट बनाई है फाइवजी टेक्नोलोजी में तो आईटी कानपूर का काम ग्लोबल स्टेंडर्स का हिस्सा बन चुका है यह संथान ऐसी अनेक सफलताओं के लिए बधाई का पात्र है ऐसे में आपकी जिम्मेदारिया भी कई गुना बढ़ गई है आज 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 अर्टिफिशल इंट्रिजेंस के खेत्र में एनर्जी एंड क्लाइमेट सॉल्यूशन्स में हाइटेक इंफ्रसेक्टर के खेत्र में देश के सामने बहुत बड़ा स्कोप है हेल जैसे सेक्टर भी आज टेक्नोलोजी ड्रीवन होते जा रहे है हम एक डिजीटल डायूनिसीस के एरा में है रोबोर्ट असिस्टेट ट्रीट्मेंट के एरा में पैर रख रहे हैं हेल्ट डिवाइसीस अब घर की एसेंशिल बन गई है डिजास्टर मेनेजमेंट में चुनोतियों का सामना भी हम टक्नोलोजी के जरिये ही कर सकते हैं आप कलपड़ा करिए हम कितनी व्यापक संभावनाओं के गेट पर खड़े हैं यह संभावनाएं आपके लिए इनमें आपकी बहुत बड़ी भूमी का है यह आपके लिए देश के प्रती के विल जिम्मेदरिया नहीं बलकि यह वो सपने हैं जिने हमारी कितनी ही पेडियों ने जीया है लेकिन उन सपनों को साकार करने का एक आधुनिक भारत बनाने का वो सवबाग यह आपको मिला है आपकी पीड़ी को मिला है साथियों आज आप 21 सदी के जिस कालखंड में हैं वो बड़े लक्षताय करने और उन्हें प्राप्त करने के लिए पूरी शक्ति लगा देने का है जो सोच और एटिटूड आज आपका है वही एटिटूड देश का भी है पहले अगर सोच काम चलाने की होती थी तो आज सोच कुछ कर गुजरने की काम करके नतीजे लाने की है पहले अगर समस्याओं से पीछा छुडाने की कोशिच होती थी तो आज समस्याओं के समाधान के लिए संकल्प लिए जाते हैं समाधां वो भी स्थाई Stable Solutions आत्म निर्भर भारत इसका बहुत बड़ा उधारान है साथियों हम सभी ने देखा है कि परिवार में भी जब कोई 20-22 साल का हो जाता है तो घर के बड़े बुजुर्ग बार बार सुनाते है कि अब समय आ गया है अपने पैरों पर खड़े हो जाओ और मुझे पक्का विश्वास है आप जब यहां से घरब जाओगे ज़रा मिलने के लिए माता पिता को तो पहला यही सुनोगे कि भैई अब मेरा काम पुरा हो गया अब अपने पैरों पर खड़े हो जाना हर माबाप यही कहने वाले है और अगर देर कर दी तो बार बार सुन्डे को बिलेगा घर के बड़े बुजूर्ग माता पिता ऐसा इसलिए करते हैं ताकि आप आत्म निर्वर बने आप अपने सामर्थ को पहचाने आप सपने देखें उनको संकल्प में परिवर्तित करें और जी जान से उसे सिद्ध करके रहें हमारे भारत ने भी तो आजहाद के बात अपनी यात्रा नए सिरे से शुरू की थी जब देश की आजहादी को पटीस सान हुए तब तक हमें भी अपने पहरों पर खड़ा होने के लिए बहुत कुछ कर लेना चाहिए था तब से लेकर अब तक बहुत देर हो चुकी है देश बहुत समय गवा चुका है बीच में दो पीडिया चली गई इसलिए हमें दो पल भी नहीं गवाना है साथियो मेरी बातों में आपको अधीरता नजर आ रही है और वो स्वाभावी कहें का आपको अधीरता लगती भी होगी लेकिन मैं चाहता हूँ और जब आज कानपूर की धर्ती पर आपके बीच में आया हूँ तो मेरा मन करता है आप भी इसी तरह आत्म निर्वर भारत के लिए अधीर बने आत्म निर्वर भारत पूर्ण आधादी का मुल्ट स्वरूपी है जहां हम किसी पर भी निर्वर नहीं रहेंगे स्वामी विवेकाने ने कहा था Every nation has a message to deliver A mission to fulfill Our destiny to reach यदि हम आत्म निर्वर नहीं होंगे तो हमारा देश अपने लक्ष कैसे पूरे करेगा अपनी destiny तक कैसे पहुँचेगा साथियों आप ये कर सकते हैं मेरा आप पर भरोसा है और मैं जब आज इतनी बाते कह रहा हूं इतनी चीजे कर रहा हूं तो मुझे उनमें आपका चहरा नजर आता है आज देश में जो एक के बाद एक बडलाव हो रहे हैं उनके कुछे मुझे आपी का चहरा नजर आता है आज जो लक्ष देश तैक कर रहा है उसकी प्राप्तिकी शक्ति भी देश को आप से ही मिलेगी आप ही है जो ये करेंगे और आपको ही करना है ये अनंत संभावना आपके लिए ही है और आपको ही इने साकार करना है देश जब अपनी आज़ादी के सो वर्ष मनाएगा उस सभलता में आपके पसीने की महग होगी आपके परिशम की पहचान होगी और आप ये बली भाती जानते हैं कि बीते वर्षों में किस तरह आप मंदिर भर भारत के नीव तयार करने के लिए आपका काम आसान करने के लिए देश ने किस तरह काम किया है पिछले साथ सालों में देश में स्टार्ट अप इंडिया स्टेंड अप इंडिया जैसे प्रोग्राम शुरू हुए अटल इनोवेशन मिशन और पी एम रिसर्च स्कॉलर्शिप के जरिए देश युवाओं के लिए नए रास्ते बना रहा है नेशनल एजुकेशन पालिसी के साथ फिचरिक्स्रेक्ट टेंप्रामेंट की नई पीडी को तयार करने की शुरूबात हो रही है